Hello guys, welcome to in my channel study with Aman Cool. आज हम लाए हैं director of education GNCT of Delhi की worksheet नंबर सेवन, जो कि class 8 के लिए और SUBJECT SOCIAL SCIENCE। अब आपकी जो चैप्टर नंबर वन से आती थी worksheet ज्योग्राफी के, वो अब नहीं आएगी, अब आएगी आपकी सोशल एंड पॉलिटिकल लाइफ की, क्योंकि वो चैप्टर आपका अब कंप्लीट हो चुका है। तो ये डेट सिक्सटीन अक्टूबर की है और आज का टॉपिक है हमारा व्हाट इज़ कॉन्स्टिट्यूशन। आज हम आज कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में पढ़ेंगे, यानी संविधान के बारे में पढ़ेंगे। ये आपको प्रियम्बल की फ़ोटो दे रखी है, the constitution of India. We the people of India having solemnly resolved to constitute India into a sovereign society, secular democratic republic and to secure to all its citizens justice, social, economic and political liberty of thought, expression, belief, faith and worship, equality of status, of opportunity, and to promote emotion among them all. Fraternity assures the dignity of individual and the unity and integrity of the nation. In our Constituent Assembly, this 26th day of November 1949, do hereby adopt, enact and give to ourselves this constitution. तो ये आपको प्रियम्बल दे रखा है, आपको इसे अच्छे से याद भी कर लेना है, ये आपको आगे बहुत बार पूछा भी जा सकता है क्वेश्चंस में, तो ये आपको अच्छे से याद कर लेना और अपनी नोटबुक में इसका पूरा ड्राइंग बना ले, डायग्राम से बना लेना है। Dear childrens, some rules and regulation are made to run the school smoothly which you follow similarly. यानी आपको पता है कि कुछ रूल और रेगुलेशन होते हैं स्कूल में जो आप फॉलो करते हैं, जैसे डिसिप्लिन मेंटेन करना और लंच में खाना खाना, लंच से पहले तो आप खाना नहीं खा लेते हो ना, तो ये कुछ रूल है, रेगुलेशन है जो आप फॉलो करते हो। The rules law collection as a document to make any country run legally and smoothly are called constitution. यानी कुछ जो रूल्स और लॉज जो एक डॉक्यूमेंट के रूप में बनाए जाते हैं जिससे हम एक कंट्री को चला सकते हैं लीगली और स्मूथली, उसे कॉन्स्टिट्यूशन कहते हैं। इन अदर वर्ड्स, दूसरे शब्दों में, the constitution is a set of fundamental principle और establish precedent which help to run a state और organisation. It is the fundamental law of any country that determines the outline and main function of various organs of government. दूसरे शब्दों में कॉन्स्टिट्यूशन एक फंडामेंटल प्रिंसिपल है और इस्टेब्लिश प्रेसिडेंट है और जिससे हम एक स्टेट या ऑर्गेनाइजेशन को चला सकते हैं। ये फंडामेंटल लॉ है हमारी कंट्री का और इसके जो मेन फंक्शंस है, मेन वेरियस ऑर्गन्स है गवर्नमेंट के, जैसे it is also establish a relationship between the government and the citizen. और ये गवर्नमेंट और सिटीज़न के जो बीच में जो रिलेशनशिप होता है उसे भी मेंटेन करवाता है।
Doctor Bhimrao Ambedkar is known as the father of constitution. Doctor Bhimrao ने ही कॉन्स्टिट्यूशन बनाया था और बहुत उनके साथ लोगों ने ही बनाया था, पर इन्हें ही सबसे ज़्यादा माना जाता है, यही फादर है कॉन्स्टिट्यूशन के। He was the chairman of drafting committee, ये ड्राफ्टिंग कमेटी के चेयरमैन भी रह चुके हैं। He it took two years eleven month and eighteen days to prepare the final draft of the constitution. जो आखिरी ड्राफ्ट था कॉन्स्टिट्यूशन का वो इन्होंने मिलकर बनाया, मतलब दो साल ग्यारह महीने और अठारह दिन में इन्होंने पूरा कर लिया था कॉन्स्टिट्यूशन को। Indian constitution is longest writing constitution in the world. और जो इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन है वो सबसे लंबा है पूरे वर्ल्ड में। The constitution of India was adopted on छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ इकतालीस। जो इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन था वो छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनतालीस में ले लिया गया था, चुन लिया गया था, पर इसे फोर्स में लाया गया था छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास। तो आप मनाते हैं ना गणतंत्र दिवस। तो अब आपका है now check your self. तो इसमें आपसे कुछ क्वेश्चन दिए गए हैं, फिल इन द ब्लैंक्स है फर्स्ट में, fill in the blanks. The constitution of India implemented on, तो इम्प्लीमेंट कब किया था आपको पता है? तो ये छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास, तो आप लिख देंगे छब्बीस जनवरी नाइनटीन फिफ्टी। तो आप यहाँ से भी लिख सकते हैं फर्स्ट क्वेश्चन के आंसर में, ए में लिख देंगे आप। The Indian constitution was adopted on, अब अडॉप्ट कब किया था? छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस, तो आप यहाँ लिख देंगे twenty six November nineteen forty nine. Dash is known as the father of Indian constitution, तो आप लिख देंगे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर यहाँ पे। तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर लिख देंगे आप, उन्होंने ही, उन्हें ही फादर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन कहा जाता है। It tooks dash to prepare the final draft of the constitution. अब आप लिख देंगे यहाँ से two years eleven month and eighteen days. बस अब आप यहाँ से यहाँ तक लिख देंगे क्योंकि आपको यहाँ से आगे दे रखा है टू प्रिपेयर द कॉन्स्टिट्यूशन, तो यहाँ पे आप लिख देंगे two years eleven months and eighteen days. तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर डी का था एंड ये हमारा सी का था और ये हमारा बी का था। तो क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं, व्हाट इज़ अ कॉन्स्टिट्यूशन। अब कॉन्स्टिट्यूशन है क्या, आपको पता है संविधान क्या है? तो यहाँ पे आपको इसकी डेफिनेशन दे रखी है, तो आप लिख देंगे the rules law collected as a document to make any country run legally smoothly are called constitution. तो आप ये क्वेश्चन नंबर सेकंड में लिख देंगे, या आप ये भी लिख सकते हैं the constitution is a set of fundamental principle establish present which help to run a state और ऑर्गेनाइजेशन। तो आप यहाँ तक भी पूरा लिख सकते हैं, जिससे आपका डेफिनेशन बहुत थोड़ी बड़ी हो जाएगी, पर आपको अगर छोटी सी लिखनी है तो आप यहाँ से भी लिख सकते हैं।
अब why do we need a constitution? अब हमें संविधान क्यों चाहिए, हमें कॉन्स्टिट्यूशन क्यों चाहिए? तो करते हैं इसका आंसर। तो आप लिखेंगे constitution is required to run any country. Constitution ज़रूरी है कि वो एक, एक देश, पूरे एक देश को चला सके, जैसे हमारा भारत देश है, है ना, भारत देश, उसे चलाने के लिए अच्छे से properly. It gives people freedom to work within the ambit of rule. और ये लोगों को फ्रीडम देता है, आज़ादी देता है कि वो अपने आप से रूल्स कर सकते हैं या अपने आप से जहाँ जाना चाहे जहाँ जा सकते हैं। अगर हमारा कॉन्स्टिट्यूशन नहीं बनता तो लोग कहीं भी चले जाते कि, या कहीं किसी को जाने से मना हो जाता। तो हमारा जब कॉन्स्टिट्यूशन बन गया तो पूरा भारत उसी की ओर अग्रसित हो गया। तो क्वेश्चन नंबर, तो अब हमारे आज के क्वेश्चंस कंप्लीट हो गए, हमारी आज की worksheet भी कंप्लीट हो गई है। तो अगर आपने अभी तक साइंस की worksheet नहीं करी है तो वो भी मेरे चैनल पर अपलोड है, तो आप वो भी देख सकते हैं जाके। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें। Thanks for watching my video. Bye bye guys.